गुरुजी स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती ने कहा है कि बाबर कभी Ayodhya नहीं गया था। वहीं दूसरी तरफ उन्होंने कहा है कि RSS के एजेंडे में भगवान राम हैं ही नहीं।
RSS के एजेंडे में ही भगवान राम हैं, थे, आगे भी रहेंगे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने ही सन उन्नीस सौ चौरासी में राम जानकी रथ चलाया। अशोक सिंघल जी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक थे, जिला प्रचारक थे, विभाग प्रचारक थे, प्रांत प्रचारक थे। माननीय नरेंद्र मोदी भी संघ के प्रचारक थे, माननीय अमत अमित शाह भी संघ के प्रचारक थे, माननीय राजनाथ सिंह भी संघ के स्वयंसेवक हैं। भाजपा में जो लोग भी हैं प्रायः सभी स्वयंसेवक हैं। इसलिए इसलिए स्वरूपानंद का कहना ये गलत है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मंदिर नहीं बनाना चाहती। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने ही इस आंदोलन को प्रारंभ किया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लाखों नहीं करोड़ों लोग जेल गए। ये कैसे कह सकते हैं? ये उनकी बात बिल्कुल गलत है। बाबर की बात उन्होंने सत्य कहा है कि बाबर कभी Ayodhya नहीं गया, ये बात सत्य है। बाबर के नाम पर Ayodhya में कोई मोहल्ला नहीं, कोई गली नहीं, कोई बाड़ नहीं। बाबर के नाम पर Ayodhya में कोई घाट नहीं। राम के नाम पर रामकोट, राम के नाम पर रामजन्मभूमि थाना, राम के नाम पर रामजन्मभूमि चौकी है। राम के नाम पर सारी Ayodhya नगरी है, कौशल्या घाट है, दशरथ घाट है, कैकेयी घाट है, सुमित्रा घाट है, लेकिन बाबर घाट नहीं है, बाबर बाड़ नहीं है, बाबर मोहल्ला नहीं है। बाबर कभी Ayodhya नहीं है, इतिहास भी नहीं बताता। तो फिर बाबर के नाम बाबर बाबरी मस्जिद कैसी? जब हमने खंडहर को तोड़वाया था तो बाबर का कोई चिन्ह नहीं मिला, इस्लाम का कोई चिन्ह नहीं मिला। वहाँ केवल हिंदू देवी देवताओं के मंदिर मिले। वहाँ बारह भगवान की मूर्ति मिली, मानी सुअर की मूर्ति मिली, विष्णु भगवान की मूर्ति, शंकर जी की मूर्ति, हनुमान जी की मूर्ति, गणेश जी की मूर्ति, दुर्गा जी की मूर्ति मिली, लेकिन बाबर का कोई चिन्ह नहीं मिला। ये बात सत्य है।
धर्मनिरपेक्षता की बात की और कहा कि कोई भी प्रधानमंत्री मंदिर नहीं बनवा सकता इस देश में, ऐसा।
ये बात बिल्कुल गलत है। प्रधानमंत्री ही मंदिर का निर्माण कराएंगे। नरेंद्र मोदी और अमित शाह दोनों मिलकर भारत के अंदर पार्लियामेंट में कानून बनेगा, विधेयक आएगा, अध्यादेश आएगा, बिल आएगा और भव्य रामलला के मंदिर का निर्माण करेगा।
जय श्री राम के इस बार संसद में शपथ के दौरान सांसदों ने नारे भी लगाए, कई लोगों ने इसका विरोध भी किया, इसको आप किस तरीके से?
नहीं नहीं, ये बहुत अच्छा किया। जय श्री राम का नारा यदि पार्लियामेंट में नहीं गूंजेगा, भारत में जय श्री राम का नारा नहीं लगेगा तो क्या मक्का मदीना में लगेगा? जय श्री राम पर प्रतिबंध लगाया ममता बनर्जी ने तो 18 सीट भाजपा जीत गई। जय श्री राम पर प्रतिबंध लगाया था बाबर ने, जय श्री राम पर प्रतिबंध लगाया था औरंगजेब ने, जय श्री राम पर प्रतिबंध लगाया था रावण ने, कुंभकर्ण ने, मेघनाद ने, सब मिट गए, सब बर्बाद हो गए। जय श्री राम पर जो भी प्रतिबंध लगाएगा वो समाप्त हो जाएगा। अब ममता बनर्जी की सरकार जाने वाली है, इसलिए खिसियानी बिल्ली खम्भा नोचे की कहावत चरितार्थ हो रही है। Ayodhya में भव्य रामलला के मंदिर का निर्माण होगा और इस निर्माण को नरेंद्र मोदी ही कराएंगे, अमित शाह ही कराएंगे, भाजपा सरकार ही कराएगी और दूसरा नहीं करा सकता।
स्वरूपानंद सरस्वती बकरीद में कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए, उन्होंने बोला।
देखिए, बकरीद में हिंसा होती है, ये बात स्वरूपानंद जी ने ठीक कहा है। बकरीद में हिंसा नहीं होनी चाहिए, ये बात Yogi Adityanath ने भी एक बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने के बाद कहा था कि पशु वध पर पूर्ण प्रतिबंध होना चाहिए। मैं उनका इस बात का समर्थन करता हूँ।